हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा Geetakinnu lifestyle में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ botox treatment आप घर में कैसे कर सकते हैं। पहले तो botox treatment होता क्या है, क्यों करवाते हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ। ये बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ करवाती हैं अपने आप को जवान रखने के लिए। आपने बहुत बार देखा होगा कि कितनी भी एज इन लोगों की बढ़ती जाए फिर भी ये जवान ही दिखते हैं, चाहे साठ साल की उम्र हो जाए तब भी ये जवान लगते हैं। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्या करते हैं, ऐसा क्या लगाते हैं जो ये इतने जवान दिखते हैं। ये लगवाते हैं botox के इंजेक्शन अपने फेस पे ताकि इनकी जो झुर्रियाँ हैं वो ख़त्म हो जाएं। और ये जो इंजेक्शन है ना बहुत महंगे लगते हैं और इसका जो असर है वो सिर्फ छः महीने तक रहता है और छः महीने बाद आपको फिर दोबारा से ये इंजेक्शन लगवाने पड़ते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि काश हम भी लगवा लें, तो इसका मैं प्राइस बता देती हूँ कितना है। तो एक सिटिंग का इसका प्राइस है बीस हज़ार रुपये। बीस हज़ार रुपये आपको हर छः महीने में खर्च करने पड़ेंगे इस तरह की स्किन पर। अगर आप बीस हज़ार रुपये हर छः महीने में खर्च कर सकते हैं तो तो ये ट्रीटमेंट आपके लिए बहुत अच्छा है, पर नहीं कर सकते तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि आज मैं घर पे किस तरीके से botox treatment कर सकते हैं वो तरीका लेकर आई हूँ, वो भी नेचुरल इंग्रेडिएंट से, जिसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इंस्टेंट रिज़ल्ट है। रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपको झुर्रियाँ नहीं आएंगी काफ़ी। तो आइए देख लेते हैं इस ट्रीटमेंट को करते कैसे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच, एक टेबल स्पून फ्लैक्स सीड्स ले लिया था, जिसे अलसी के बीज भी बोला जाता है, और इसे मैंने भिगो कर रख दिया था छः सात घंटे के लिए। रात को भिगो के रख दीजिए, सुबह तक बहुत अच्छे से फूल जाएगा और इसका जो जेल है वो बाहर आ जाएगा। अब फ्लैक्स सीड्स इतना, इतने सारे गुण होते हैं इसके अंदर कि एक वीडियो में मैं बता ही नहीं पाऊँगी, पर botox के लिए ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये स्किन की जितनी भी झुर्रियाँ हैं उसे कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, स्किन को टाइट कर देता है, साथ ही स्किन में बहुत अच्छा ग्लो भी लेकर आता है। अब ये जो फ्लैक्सीड जेल है इसे हमें ग्राइंड करना है, मिक्सी के जार में डाल दिया है मैंने। अब इसके अंदर मैं कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स डालने वाली हूँ जो कि इस botox treatment को और भी ज़्यादा इफ़ेक्ट। तो यहाँ पे इसमें एक टेबल स्पून में चावल का आटा ऐड कर रही हूँ। और चावल का आटा जो कोरियन लोग हैं वो यूज़ करते हैं अपने रूटीन में, क्योंकि ये स्किन को बहुत ज़्यादा टाइट बनाता है, साथ ही स्किन में ग्लो लेकर आता है। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच शहद डाल दिया है। शहद क्या करता है, ये भी झुर्रियों को कम करने में मदद करता है क्योंकि ये हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज़ कर देता है और जिन लोगों की स्किन मॉइस्चराइज रहती है उनको जल्दी झुर्रियाँ नहीं पड़ती। अब मैं इसमें एक टीस्पून डाल रही हूँ कैस्टर ऑयल, और कैस्टर ऑयल झुर्रियाँ कम करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार है।
और ये आपको किसी भी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून एलोवेरा जेल। आप मार्केट का भी ले सकते हैं, घर वाला भी ले सकते हैं, कोई सा भी। और एलोवेरा के फ़ायदे तो सभी जानते हैं कितना अच्छा होता है स्किन के लिए। अब मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बना लिया है। और ये हमारा botox जेल घर का तैयार हो गया है, botox treatment तैयार हो गया है। कैसे इसे अप्लाई करना है वो सब मैं आपको दिखाने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि बहुत सारी बातें मैं बीच में बताती रहूँगी इसके बारे में। तो चलते हैं, इसे देख लेते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले तो मैं इसे कटोरी में निकाल लेती हूँ ताकि मुझे आसानी हो इसे लगाने में। और ये एक बार में आप देख सकते हैं काफ़ी सारा बन गया है। तो इसे आपको रेगुलर यूज़ करना है पाँच दिन, डेली पाँच दिन यूज़ करिए। एक बार बना के रख लीजिए, डेली नहीं बनाना है। पाँच दिन इसे लगातार यूज़ करिए, फिर एक महीने का गैप दीजिए, फिर नेक्स्ट पाँच दिन आपको लगाना है और फिर एक महीने का गैप देना है। तो डेली ये ट्रीटमेंट नहीं करना है, पूरे महीने नहीं करना है, सिर्फ पाँच दिन करना है महीने में। और आप देखेंगे आपकी स्किन कितनी ज़्यादा टाइट हो जाएगी और ज़्यादा झंझट भी नहीं है। एक बार बना के रख लीजिए, पाँच दिन यूज़ करिए। अब मैं इसे अपने फेस पे लगा के दिखाने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने तीन महीने से अपने फेस पे कोई पैक नहीं लगाया है क्योंकि मेरी आई सर्जरी हुई है और डॉक्टर ने मुझे मना किया था कि पैक नहीं लगाना है, कुछ भी नहीं लगाना है, मेकअप भी नहीं करना फेस पे। तो अब मैं काफ़ी टाइम बाद आज ये फ़र्स्ट पैक लगा रही हूँ तीन महीने बाद। और इसे इस तरह से फेस पे अप्लाई करना है जैसे हम कोई भी पैक लगाते हैं। और नेक पे भी मैं इसे लगाने वाली हूँ। नेक को हम नहीं छोड़ेंगे क्योंकि गर्दन पे भी बहुत जल्दी झुर्रियाँ पड़ती हैं, तो बहुत लोग गर्दन को छोड़ देते हैं, इसलिए नहीं छोड़ना है। और इससे बहुत ही अच्छा आपको रिज़ल्ट मिलेगा। तो इस तरह से मैं इसे पूरे फेस पे और नेक पे अप्लाई कर लूँगी। आप चाहे तो इसे हाथ वगैरह पे भी कर सकते हैं अगर आपके हाथों पे भी झुर्रियाँ हैं। बाकी का पैक मैं संभाल के रख देती हूँ फ्रिज में ताकि ख़राब ना हो। इसे हम 20 से 25 मिनट छोड़ देंगे, हल्का हल्का सा सूखने देंगे। पूरा नहीं सुखाना है, एकदम टाइट हो जाएगा, पूरा नहीं सुखाना है। हल्का हल्का जब सूख जाए तो इस तरह से हल्के हाथों से इसे स्क्रब करना है। स्क्रब करने से क्या होगा, जो ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, जो डेड स्किन है वो निकल जाएगी। अब बहुत लोग क्या गलती करते हैं, ज़ोर ज़ोर से रगड़ते हैं। बिल्कुल भी ज़ोर ज़ोर से नहीं रगड़ना है, हल्के हल्के हाथों से रगड़ना है। यहाँ पे आपको थोड़ी सी मेरी वीडियो की स्पीड तेज़ है, फिर भी तेज़ लग रहा होगा। मैं बहुत हल्के हाथों से कर रही हूँ और यहाँ पे वीडियो की स्पीड थोड़ी सी मैंने बढ़ा रखी है, इसलिए फिर भी आपको थोड़ा सा तेज़ लग रहा होगा। बिल्कुल हल्के हाथों से करना है, तेज़ नहीं करना है। तेज़ करेंगे तो स्किन और ज़्यादा लूज़ हो जाएगी। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस तरह से पैक को आपको रगड़ना है, स्क्रब करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्के हल्के हाथों से मैंने पैक को हटा लिया है और अब इसे मुझे खाली पानी से वॉश करना है। कोई साबुन, कोई फेस वॉश का यूज़ नहीं करना है। खाली पानी से मुंह को आपको धोना है और उसके बाद आप रिज़ल्ट देखिएगा, एक बार में ही आपको डिफरेंस नज़र आएगा। तो मैं इसे धो के आती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है और अभी भी पानी लगा हुआ है, मैं इसे सुखा लेती हूँ और फिर आपको अपना फेस दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि फेस में काफ़ी अच्छी शाइन आ गई है, एक ही बार में काफ़ी अच्छा ग्लो आ गया है। तीन महीने से मैंने कोई पैक अपने ऊपर यूज़ नहीं किया है क्योंकि मेरी आई सर्जरी हुई है, जो कि मैंने ऑलरेडी बता ही दिया है। तो ये देखिए कितने अच्छे से शाइन कर रही है मेरी स्किन और काफ़ी सॉफ्ट और टाइट भी हो गई है एक बार में ही। तो वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट ज़रूर करिएगा क्योंकि जब तक प्रॉब्लम नहीं बताएंगे तब तक मैं उसका सोल्यूशन नहीं ला पाऊँगी, इसलिए कमेंट ज़रूर करिए ताकि मुझे आइडिया हो जाए कि आप किस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस तरह की वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं, मेकअप से related, hair care, skin care. तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।